Drishti IAS के Audio Article प्रोग्राम में आपका स्वागत है। आज का हमारा आर्टिकल द हिंदू में प्रकाशित लेख a milestone in greater transparency, accountability और एफर्ट विथ इम्यूलेशन के सम्मिलित सारांश पर आधारित है। इसमें टीम दृष्टि के इनपुट्स भी शामिल हैं। यह Audio Article सामान्य अध्ययन प्रश्न पत्र दो के शासन खंड से जुड़ा है। तो आइए लेख की शुरुआत करते हैं, Jan Soochna Portal और RTI. जनता लोकतंत्र की मालिक होती है और सरकार उसकी सेवा के लिए चुनी जाती है। फिर जनता द्वारा कर के रूप में दिए गए पैसों से सरकार शासन व्यवस्था और देश चलाती है। ऐसे में सरकार के कामकाज से संबंधित सूचनाओं तक पहुँच, अभिव्यक्ति और अभिभाषण की स्वतंत्रता के अधिकार का अनिवार्य अंग हो जाता है। इसी के मद्देनजर 2005 में सूचना का अधिकार कानून अस्तित्व में आया, लेकिन राजस्थान की मौजूदा सरकार ने Jan Soochna Portal की शुरुआत कर न केवल एक नजीर पेश कर दी है, बल्कि RTI कानून को अपने मकसद के और करीब ले गई है। ऐसा माना जा रहा है कि पारदर्शिता और जवाबदेहिता की कसौटी पर यह पोर्टल मील का पत्थर साबित होगा। सूचना का अधिकार कानून की धारा चार दो को राजस्थान सरकार ने अमली जामा पहनाने की कोशिश जरूर की है, लेकिन इसकी राह में कई चुनौतियाँ भी हैं। जिस तरह RTI एक्ट के लक्ष्यों को अभी तक पूरी तरह से हासिल नहीं किया जा सका है, उसी तरह इस नई पहल की राह में भी कई चुनौतियाँ हैं। हालाँकि RTI एक्ट में हुए हालिया संशोधन ने भी पारदर्शिता और जवाबदेहिता को लेकर सशंकित किया है। यही कारण है कि जन सूचना की संकल्पना को साकार करने की चुनौती में कमी आने के बजाय इसमें इजाफा हो गया है। ऐसे में सवाल है कि इस कानून के अस्तित्व में आने के लगभग चौदह साल बाद भी इसके मूल मकसद को हासिल क्यों नहीं किया जा सका है। दूसरी तरफ इस कानून के मकसद को हासिल करने में RTI कार्यकर्ताओं की हो रही हत्याएँ एक बड़ी बाधा के रूप में सामने आई है। फिर सवाल है कि क्या सरकार ने ऐसे लोगों की सुरक्षा के लिए कोई उपाय किए हैं, क्योंकि इनकी सुरक्षा के अभाव में कानून के मूल मकसद को हासिल नहीं किया जा सकता। इससे इतर यह भी देखना होगा कि RTI कानून की चुनौतियों से निपटने के लिए क्या कुछ किया जा सकता है। आइए इन सभी बिंदुओं पर विचार करते हैं। सबसे पहले Jan Soochna Portal के बारे में जानते हैं। इस सूचना पोर्टल के लिए राजस्थान सरकार के सूचना प्रौद्योगिकी विभाग को नोडल एजेंसी बनाया गया है। यह विभाग इसके विकास, परिचालन और रखरखाव का ध्यान रखेगा। इस पोर्टल के जरिए शुरुआत में तेरह विभागों की तेईस विभिन्न सरकारी योजनाओं की जानकारी अब एक ही क्लिक पर मिल सकेगी। धीरे-धीरे अन्य विभागों की योजनाओं को भी जोड़ा जाएगा। पोर्टल पर मनरेगा से संबंधित कार्यों, ग्रामीण क्षेत्रों में खुले में शौचमुक्त लाभार्थियों, पंचायती राज संस्थाओं के विकास कार्यों आदि की जानकारी मुहैया कराई गई है।
इस पोर्टल का मकसद ऑडिट के साथ साथ आम जन को सरकारी विभागों, प्राधिकरणों, निगमों आदि की जानकारियों से अवगत कराना है। साथ ही इस पोर्टल के ज़रिए लोग अपनी समस्या के लिए शिकायत भी कर सकेंगे। यह शिकायत व्यक्तिगत भी हो सकती है और किसी स्थान विशेष के समूह द्वारा भी शिकायत की जा सकती है। इसके ज़रिए किसी भी योजना की अनियमितताओं की शिकायत करने की सुविधा दी गई है। हालाँकि Jan Soochna Portal को लॉन्च कर देना भर काफ़ी नहीं है। अमूमन देखा जाता है कि सरकारी वेबसाइट्स या तो सुचारू रूप से काम नहीं करती या फिर उन्हें अपडेट नहीं किया जाता। इस कारण इसका मकसद अधूरा रह जाता है। लिहाजा इस पोर्टल के मेंटेनेंस संबंधी मुद्दे बड़ी चुनौती के रूप में उभर सकते हैं। फिर यह भी सुनिश्चित करना होगा कि सूचना की उपलब्धता में कोई कमी न हो। एक बार लागू होने के बाद यह सुनिश्चित करने की ज़रूरत है कि सूचना प्रणाली निर्बाध रूप से जारी रहे। यह भी गौर करने की ज़रूरत है कि शिकायत निवारण अधिकारियों की नियुक्ति की जाए ताकि राज्य सरकार को वास्तव में जवाबदेह बनाया जा सके। पोर्टल पर विस्तृत रूप में जानकारी दी गई है। इसमें जिला, ब्लॉक और पंचायत स्तर तक की जानकारी शामिल है। यकीनन राज्य सरकार की यह कोशिश काबिल तारीफ़ है, लेकिन भारत में डिजिटल डिवाइड एक गंभीर समस्या है। ग्रामीण क्षेत्रों में इंटरनेट की पहुँच का स्तर अभी हमें डिजिटल रूप से दक्ष नहीं बना सका है। लिहाजा Jan Soochna Portal तक हाशिए पर जा चुके लोगों की पहुँच को सुनिश्चित करना एक बड़ी चुनौती होगी। आइए अब सूचना का अधिकार कानून पर एक नज़र डालते हैं। सूचना का अधिकार यानी राइट टू इंफॉर्मेशन कानून 2005 में नागरिकों को सूचना का अधिकार उपलब्ध कराने के लिए लागू किया गया। इस कानून के प्रावधानों के तहत भारत का कोई भी नागरिक किसी भी सरकारी प्राधिकरण से सूचना प्राप्त करने के लिए अनुरोध कर सकता है। यह सूचना 30 दिनों के भीतर मुहैया कराए जाने की व्यवस्था की गई है। इस कानून की धारा सात दो के मुताबिक अगर मांगी गई सूचना जीवन और निजी आज़ादी से जुड़ी है तो ऐसी सूचना 48 घंटे के भीतर ही मुहैया कराई जाएगी। धारा आठ एक के तहत इस बात का ज़िक्र है कि राष्ट्र की संप्रभुता, एकता, अखंडता, सामरिक हितों आदि पर प्रतिकूल प्रभाव डालने वाली सूचनाएँ नहीं दी जा सकती। हालाँकि यह कानून अस्तित्व में आने के बाद से हमेशा ही चर्चा में रहा है, लेकिन हाल ही में इसमें संशोधन के कारण यह कानून खासा चर्चा का विषय बना। सूचना का अधिकार संशोधन अधिनियम 2019 में धारा 13 और 16 में बदलाव किया गया है। धारा 13 में केंद्रीय सूचना आयोग, जबकि धारा 16 में राज्य सूचना आयोग के मुख्य आयुक्त व आयुक्तों के पद की अवधि और शर्तों का ज़िक्र है। सूचना का अधिकार अधिनियम 2005 के अनुसार मुख्य सूचना आयुक्त और सूचना आयुक्तों का कार्यकाल पाँच सालों का होता है, लेकिन संशोधन के बाद केंद्र और राज्य स्तर पर मुख्य सूचना आयुक्त और सूचना आयुक्तों का कार्यकाल केंद्र सरकार द्वारा निर्धारित किया जाएगा।
मूल कानून में केंद्रीय मुख्य सूचना आयुक्त व सूचना आयुक्तों का वेतन क्रमशः मुख्य चुनाव आयुक्त व चुनाव आयुक्तों के वेतन के बराबर होता था। राज्य स्तर पर मुख्य सूचना आयुक्त व सूचना आयुक्तों का वेतन क्रमशः चुनाव आयुक्त और मुख्य सचिव के वेतन के बराबर होता था। लेकिन अब केंद्र और राज्य स्तर पर मुख्य सूचना आयुक्त एवं सूचना आयुक्तों के वेतन, भत्ते तथा अन्य रोज़गार की शर्तें केंद्र सरकार द्वारा ही तय की जाएँगी। मूल कानून में प्रावधान था कि अगर मुख्य सूचना आयुक्त और सूचना आयुक्त पद पर नियुक्त होते समय उम्मीदवार किसी अन्य सरकारी नौकरी की पेंशन या अन्य सेवानिवृत्ति लाभ प्राप्त करता है तो उस लाभ के बराबर राशि को उसके वेतन से घटा दिया जाएगा, लेकिन इस नए संशोधन कानून में इस प्रावधान को खत्म कर दिया गया है। ऐसे में सवाल है कि इस कानून के सामने क्या क्या चुनौतियाँ हैं। जब यह कानून अस्तित्व में आया, तब शासन में पारदर्शिता और जवाबदेहिता के सुनिश्चित होने के सपने देखे गए थे। हालाँकि काफ़ी हद तक यह सपना सच भी हुआ है, लेकिन इस कानून द्वारा मिलने वाले अधिकार की राह में कई बाधाएँ अभी भी मौजूद हैं। इस कानून के ज़रिए सूचनाओं को हासिल करने वाले RTI कार्यकर्ताओं के लिए खतरा पैदा होना चिंता का विषय है। कार्यकर्ताओं को उत्पीड़ित एवं प्रताड़ित करने के कई मामले प्रकाश में आए हैं। इतना ही नहीं, RTI कार्यकर्ताओं की लगातार हो रही हत्याएँ भी एक बड़ी चुनौती के रूप में सामने आई हैं। एक आंकड़े के मुताबिक 2005 से 2019 तक चौरासी कार्यकर्ताओं की हत्या हुई है, जबकि एक सौ उनहत्तर पर जानलेवा हमले किए गए हैं। दूसरी चुनौती की बात करें तो औपनिवेशिक हितों के अनुरूप बनाया गया वर्ष 1923 का Official Secrets Act RTI की राह में बड़ी बाधा है। पिछले दिनों राफेल मामले में यह कानून चर्चा में आया था, जब रक्षा मंत्रालय के कुछ कागजात लीक हो गए थे। तब RTI कानून और इस गोपनीयता कानून के बीच टकराव की स्थिति पैदा हो गई थी। गौरतलब है कि द्वितीय प्रशासनिक सुधार आयोग ने भी इस गोपनीयता कानून को खत्म करने की सिफारिश की है, जिस पर पारदर्शिता के लिहाज से अमल करना ज़रूरी है। इससे इतर देखें तो अभिलेखों को रखने और उनके संरक्षण की बहुत लचर व्यवस्था है। सूचना आयोगों के संचालन के लिए पर्याप्त अवसंरचना और कर्मियों का अभाव है। सूचना का अधिकार कानून के पूरक कानूनों, जैसे विसल ब्लोअर संरक्षण अधिनियम का प्रभावी क्रियान्वयन अभी तक नहीं हो पाया है। ज़ाहिर है, ये वे चुनौतियाँ हैं जिनकी काट खोजे बिना RTI कानून के संपूर्ण लक्ष्य को हासिल नहीं किया जा सकता। ऐसे में सवाल है कि आगे की राह क्या हो। दरअसल RTI कानून को आज़ाद भारत के सबसे कामयाब कानूनों में से एक माना जाता है। इसने हाशिए पर जा चुके नागरिकों को भी सरकार से सवाल पूछने का अधिकार दिया है। इसका उपयोग नागरिकों के साथ साथ मीडिया भी करता है। एक आंकड़े के मुताबिक 2005-6 में केंद्र सरकार को लगभग चौबीस हज़ार आवेदन प्राप्त हुए, जबकि 2017-18 में लगभग 1.4 मिलियन आवेदन प्राप्त हुए।
देश भर की बात करें तो कुल छह से आठ मिलियन आवेदन हर साल प्राप्त होते हैं। ज़ाहिर है, सवाल पूछने की दर में लगातार इजाफा हो रहा है। इसी तरह RTI कानून के तहत Jan Soochna Portal की शुरुआत से भी शासन में लोगों का भरोसा बढ़ेगा, लेकिन क्रियान्वयन के स्तर पर बहुत कुछ करने की ज़रूरत होगी। देखने वाली बात होगी कि राजस्थान की तरह देश के बाकी राज्य इस पहल को अपना पाते हैं या नहीं। इसमें कोई शक नहीं कि सूचना का अधिकार कानून का मकसद ही हाशिया वर्ग सहित सभी लोगों को शासन प्रक्रिया का हिस्सा बनाना है। सरकारी कर्मचारियों द्वारा मनमाने फैसले लेने के खिलाफ शिकंजा कसा जाना ही इसका मूल मकसद है। लेकिन लगभग चौदह साल बाद भी हम पूरी तरह कामयाब नहीं हो सके हैं। इसकी वजह है कि सूचना मुहैया कराने में सरकारी विभागों की लेट लतीफ़ी ने इस कानून की राह में बाधा पैदा की है। इससे पारदर्शिता के कम होने का खतरा तो पैदा हुआ ही, साथ ही भरोसे में भी कमी आई है। विसल ब्लोअर संरक्षण अधिनियम 2014 में कार्यकर्ताओं की सुरक्षा के लिए प्रावधान ज़रूर किए गए हैं, लेकिन उन पर हमले और उनकी हत्याओं की घटनाओं ने इस कानून की सफलता की राह में गंभीर चुनौतियाँ खड़ी की हैं। लिहाजा सरकार को कोशिश करनी होगी कि इस कानून का संशोधन कर वह अपराधियों के खिलाफ सख्त कदम उठाए। साथ ही जिन कार्यकर्ताओं की हत्या हो जाती है, उनके लिए क्षतिपूर्ति का भी ध्यान रखा जाए। इसी तरह इस कानून में सरकार के हालिया संशोधन ने कई सवाल खड़े किए हैं, जहाँ पारदर्शिता में कमी आने की आशंका जताई जा रही है, वहीं जवाबदेहिता को भी सुनिश्चित करने की चुनौती सामने है। अब सूचना आयोग के आयुक्त और सदस्यों की सेवा शर्तें और वेतन केंद्र सरकार द्वारा तय किए जाएँगे। ज़ाहिर है, पहले की तरह कोई निश्चित पैमाना न होने से सरकार हर व्यक्ति के लिए अलग अलग कार्यकाल और वेतन तय कर सकेगी। इससे पारदर्शिता में कमी आने का खतरा तो है ही, लेकिन देखने वाली बात होगी कि सरकार इसके लिए क्या कुछ सुनिश्चित करती है। समझना होगा कि यह RTI कानून महज एक कानून नहीं है, बल्कि लोकतंत्र को मज़बूत करने और लोक केंद्रित अधिशासन को स्थापित करने की एक कुंजी है। बहरहाल, देखना होगा कि सरकार द्वारा Jan Soochna Portal जैसी नई पहल के साथ आने वाले समय में RTI कानून की दिशा और दशा क्या होती है और देश भर के सभी राज्य इस क्रांतिकारी कदम को अपनाने का कितना साहस कर पाते हैं। आइए अब नोट करते हैं आज का सवाल। सवाल है, Jan Soochna Portal क्या है? RTI कानून और Jan Soochna Portal के समक्ष चुनौतियों को रेखांकित कीजिए। पारदर्शिता और जवाबदेहिता सुनिश्चित करने के लिए आप सरकार को क्या-क्या सुझाव देंगे?